कि आप सभी मसत होंगे और अपनी बढ़ाय में सभी वैस्त होंगे आज आपको रिजिनिंग के मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक यानि की कोडिंग डिकोडिंग लिया गया है आपके लिए टपिक वाई चैप्टर वाई आपके लिए जो स्री चलाए जा रही है उसमें आपके त इसको आसान वासाम आपको समझना है इसमें दे रहे हैं कि पर्फम 25 संक्याओं का योगपल ग्याद करें इसको करने के दो तरीके हैं फर्स तरीका तो एक एंड का स्कॉएर पलस एंड कर दो ठीक है इससे भी आपका राइट अंसर आजाएगा नहीं तो आपको जो संक्या दे रहे किये उसके अंदर 25 तो आपको गरना है 25 में एक पलस कर गें 26 25 इंटू 26 कर तो उसके बाद भी आप कांसर आ सकता है इसमें देखते हैं 25 का स्कॉयर करते हैं तो आपको कितना हो जाएगा 625 और 25 एड कर देना है ठीक है तो यह हो जाएगा 650 ओके इस प्रकार से आपक सकते हैं अगर ऐसे नहीं करना चाहते हैं तो इसका दूसरा तरीका है 25 इंटू 26 इससे भी आपको 650 ही आएगा ठीक है इस प्रकार से आप कर सकते हैं इसके बाद में नेक्स्ट किसन आपके समय दे रहे का अच्छा किसन है अब आपका कोई डिकोडिक चालू हो चुका है ठी इसको यह लिखा जाता है तो इसको क्या लिखा जाएगा तो इसमें गोर से आपके खुल के देखना है आपको इसमें कुछ नहीं किया गया है जो वर्ड दे रहे हैं आपके समय उनको आपको उल्टा लिख दिया गया है जैनि सुरुवात कैसी कैसे की गई तो इसको क्या ल लगना नहीं है इसके बाद में next दे रहे गाए है यदि एप को 6 लिखा जाता है तो f o x को 45 तो l i o n को क्या लिखा जाएगा यानि इसका 6 होता यह और इसको इसका 6 हो गया प्लस 15 हो गया प्लस एक 24 हो गया तो यह कितना हो जाएगा 45 हो जाएगा इसी प्रकार से आपको l को 12 कहते है और i को 9 लिखते है और o को 15 लिखते है और n को 14 लिखते है तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा अपना पचास ठीक है इसका राइट आंसर पचास हो जाएगा ठीक है यहनि पचास इसका राइट आंसर हो जाएगा ओके इस प्रकार से आपको एड़ करना है और कुछ नहीं करना है है कि इसमें यारे का वही टॉपिक है इसमेघ्च को एड़ करना टैस्र हो जाता है इंगेड़ करने पर 16 हो जाएगा इसके परकार से आपको काटना ऐख डिए पर देख लेना ऑनसर आपका ठीक है इसके बाद में आपके सामने किसन दे रहेक अच्छा किसन है कोडिंग और य है यह इस बाद इस वर्ड को ऐसा लिखा जाता है इस वर्ड को यह लिखा जाता है तो इस वर्ड को क्या लिखा जाएगा तो इसके अंदर गोर से देखना है कि के लिखा के को एन कर दिया यानि तीन प्लस कर दिया तब ही तो आना इसे पदाए लिखा इसको चार लिख दिया और C में 3 प्लस करेंगे तो 6 होता है, यान F होता है, और 11 में 3 प्लस करेंगे तो N होता है, यान इस प्रकार से 3 प्लस हो रहे हैं, तो इस प्रकार से आपको करना है, ज्यादा दिमाग लगाना नहीं, ठीक है, इसके बाद में next दे रहा है, जैसे G, O, L, D को ये लिखा जाता है और CALM को क्या लिखा जाएगा typically कुछ नहीं करना है G O L D को जैसे जी का टी लिख रखा है। O का L लिख रखा है और L का ओ लिख रखा है T काrics डबल लिख रखा है इस परकार साइब को इनका उल्टा लिखना है Met Transicy пут i ae 27 से आफुछ निए पता सथा इस इसका निकालना है तीन इससे 3 इ uno इसी प्रकार से स्ट्टाहस मेंसे जोकुता करने बर आप ultimate कर शुतिकर करें लेकिन आप 17 को चूज करके भी का निकाल सकते हैं अगर आपको याद है तो कोई दिक्त नहीं है इसके बाद में नेक्स दे रहे है यदि चार दी को चार लिखा जाता है इसको 26 इसको क्या लिखा जाएगा तो वह यह इसको एड़ कर देना आपको यानी बारह फालास नाइन इसके बाद में नेक्स दे रहा है आपके सामने यदि किसी भी कुट बासा में एम एन जी ओ को यह लिखा जाता है इसको यह लिखा जाता है इसको यह लिखा जाता है तो इसको यह लिखा जाएगा तो इसके अंदर क्या किया गया है यानी इसमें एम से 10 जे पर आ गया है त 3-14 15 का 2-3 14 का 3 3 आइस्में उसमें आपको 3P less करना पड़ता था है इसमें3 आपको माइन स आजातमी में और आप को माइने से आ जाएगा तो आपको माणस करना था- वर्ड को विप्रित निकालना एक का उल्टा क्या होता है वो साथा इसमें कटा के देख सकते हैं अगर आपको नहीं आता है तिसमें तीन-3 माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा इन बारा में तीन गया तो नो बच रहा है या या उपसन यह भी डाइट रहा है यह भी बता र आधा इन इन आयों आयों बच गया और नो में से 3 गये चरह रहा ने बच गया 16 गया चाहर यह की तो अठीड िनगे दॉछ्चने करने यह याँवरे एक ठीक है इसमें इसका बाद एक है बचेगा क्यों नहीं अपन्षाने करना पड़ता है यह तो अपने को पुछ नहीं क ठीक है यहन्वी कि x हो जाएंगा एक्स हो जाएंगा यह ठीक है की ना ऑद ऑजाएंगा x ठीक है और इसमें हो रहा यह तो capacition करते रहे हैं इस साहँ आठिये हैं इस में साब आ पाद यह इसके बाद में देखना next है इसमें कुछ नहीं देगा नीचे देगे विए उस सब्द को चुनिए जो देगे सब्दों अक्सरों को परियोग किया जा सकता है कि क्यानए कि है करेण राएगा ठीक है इसके बाद में पर जा सकते जो में कर रहा होगा पर तरीके से वह आपका ओर रोंग जाए और यह यह इसका अंसर हो गाए दी शी उपसन इसका रइट अंसर हो जाएगा इसके बाद में आपको सब्सक्राइब चलेगा डिशा वाला जो अगला चैप्टर में होगा इंफाइब नमर का शैप्टर हो को समय आपके लिए फाइब नमर का व्यूड़ा ब यिब च्रीयर उतोटा है